लोग अच्छे से समझेंगे round-up or round-down और M round के बारे में और round formula के बारे में यह सब समझने से पहले आप पहले यहां पर दिखेंगे मैंने कुछ structure पहले से बना रखा है तो चलिए पहले मैं आपको यहां पर दिखेंगे सयले लिखा हुआ इसको ड्रैक्ट करने के बाद में चाहे हैं तो की कर सकते हैं और इसी को अगर यह डिक्रेज देस्मल संख्यां ना है यहीं आपका म्राउंड की फरों निकाल सकते हैं और देखें और उन्स सारी माली 2145 लिखता है अब देखे हैं घेंगें यहां पर रॉंड प्राया यांप लिखने के बाद मैं यहां पर नहीं मने रॉंड लिगने के बाद में यह माली 2000- ở corporate लिए और वegattend है लुए है और यहां पह कॉमा लगाएंगे और माइनिस टू अगर लिख देते तो माइनिस टू का मतलब होता है सैकड़ा तो यहां पर क्या करेगा यहां पर दो सब्सक्राइब करेगा तो दीखे फिर से लिखते हैं आर ओ यू एंड राउंड लिख दिया और यहां पर दीखे 255 को उने सलेट किया क माइनिस टू लगा दिये तो देखिए यहां पर कर रहा है सीधा सीधा दो डिजिटाइड करें के 50 से ऊपर का संख्या है अब देखिए यहां पर मैं लगा कर्के देखता हूं जो 199 लिखा है रोई यू यू इंटी रॉंड लिखेंगे और ब्रेकट में लेकिन एक और मैं यहां पर करके दिखता हूं और यहां पर देखिए यहां पर मैंने स्लेट कर लिया सब्सक्राइब देखें यहां पर च्यादर कर दे रहें तो यहां पर सीदा सीदा क्या करेंगा यह राउंड में कर दिया अब देखें यहां पर जो है मैनिस 2 कर दिये थे तो यहां पर आये था टू हेंडेट लिया और मायन इसारी कर देレह हैं तो दिखेंगे पूरा-पूरा बढ़ा देता है अब राउंड आप का मतलब क्या होता है यहां पर यहां पर वैलू में यह वाले ले लूँगा 245 वाले यहां पर लिखेंगे हम लोग इसी 245 वाले को ही सब्सक्राइब कर ले रहें और माइनिस टू लगा देते हैं और इंटर करेंगे तो देखिए यहां पर दो रिजिट इसने का कि पीछे से माइनिस कर देया यहां पर दो घटा दिया इसने दो डिट बढ़ा दिया है अगर मिले यहां पर संख्या माली जी सि तो इसी तरीके से हम लोग इसको ऐसे कर ले रहें ड्रैग को देखें ड्रैग कर ले रहे हैं सबका जो है फार्मला निकल के आ जाएगा आटोमेटिकली बस आपको क्या करना है यह रूल के हिसाप से चलना है एम राउंड समझ लेते हैं जैसे कि तो यहां पर देखिए एम आरों यूंड राउंड लिख देब रिकट लगाया और यहां पर तेन थाउजन को स्लेट कर लिए क्वामाली हम चाहते हैं कि टू से विभाजित हो जाए तो क्या संख्याएगी तो देखिए आ रहा है आपका टेन थाउजन अगर यहां पर हम अलग से लिग दे रहे हैं त से डिवाइट किया था तो अब इसको फर्मला लगा रहे हैं इक्वेल यह सेलेट कर ले रहे हैं और डिवाइड वाइक अधर रेंट टू इससे पांच हजार रुपए अंसर निकल के आ चुका है जानी यह जो टू से डिवाइड का मतलब क्या होता है कि ऐसी संख्या जो सी सीधा सीधा दो से विभाजित हो जाए तो पांच जार आगे जिससे दो से विभाजित हो जाएगा और दसजार आपका वैलू बन जाएगा इस तरीके से आप इम्राउंड को भी निकाल सकते हैं आसानी से मैंने इसको ड्रैक कर लेंगे तो यह चीज़ आप जरू ध्यान र लाइक करें वीडियो को शेयर करें पेज पर ना है तो पेज को फालू करें थैंक्यू फिर मिलेंगें नेक्स्ट वीडियो में